नमस्कार, किस्सा यूपी का देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। अपने भड़काऊ बयान से दंगा करवाने वाले Maulana Tauqeer Raza आज घर छोड़कर भागने पर मजबूर हो गया है। बरेली की अदालत ने एक बार फिर से गैर जमानती वारंट जारी किया है। एसएसपी घुले सुशील चंद्रभान को जज ने आदेश देते हुए कहा कि तौकीर रजा को वारंट तामील कराकर अदालत में पेश कीजिए। बता दें कि अदालत ने 5 मार्च को Ittehad-e-Millat Council के प्रमुख Maulana Tauqeer Raza को 2010 में बरेली दंगे का मास्टरमाइंड बताया था। 11 मार्च की सुनवाई में Maulana Tauqeer Raza पेशी पर हाजिर नहीं हुआ, जिसके बाद अदालत ने गैर जमानती वारंट जारी किया और आज उसे गिरफ्तार कर पेश करने के लिए कहा गया था। पुलिस उसकी तलाश में जुटी है, लेकिन गिरफ्तार नहीं हो पाया है। जिसके बाद एक बार फिर अदालत ने कहा है कि Maulana Tauqeer Raza को 19 मार्च को गिरफ्तार कर सुनवाई पर हाजिर किया जाए। इसी पर चर्चा करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो मौजूद हैं कैपिटल टीवी के एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। सर, आपका स्वागत है।
धन्यवाद।
कभी भड़काऊ बयान से खूब दंगे करवा रहा था, अभी हल्द्वानी में भी जब हिंसा सामने आई थी तो उस दौरान भी इसने बरेली में पूरी कोशिश की दंगा भड़काने की, लेकिन अब जब योगी का डंडा चला है, कोर्ट की तरफ से वारंट जारी हुआ है, तो लगातार भागता जा रहा है। कहा जा रहा है कि दो गनर को भी चकमा देकर ये फरार हो गया है।
देखिए, ये फरार नहीं हुआ है, ये छिप रहा है जान जोखिम में डालकर। जिस तरीके से ये Maulana Tauqeer Raza खान को ये लोग कहते हैं भड़काऊ बयान, बयानबाजी, ये भड़काऊ बयानबाजी सिर्फ नहीं है, बल्कि ये बयान देने के साथ ही कॉन्स्पिरेसी करता है, इसलिए दंगे का मास्टरमाइंड बताया गया। दंगा हुआ 2010 में, अभी समय है 2024, अचानक से 2010 के बाद 2024 में पुलिस ने थाने में और उसके बाद ये जो अदालत में सारे इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट दिए हैं वो कैसे दे दिए? ऐसा तो हो नहीं सकता कि 2010 से अब तक इन्वेस्टिगेट ही कर रही थी पुलिस। क्यों नहीं 2010 के बाद 2012 में सरकार बदली, मान लेते हैं 2010 में मायावती की सरकार थी, दंगा हुआ था और वहां पर 20-25 दुकानों को जला दिया गया था, जुलूस मोहम्मदिया। ये अपने जुलूस में किसी तरीके का हस्तक्षेप नहीं चाहता। हमारा जुलूस शोभा यात्रा निकले तो ये भरपूर हस्तक्षेप करेगा और अपने जुलूस के भीतर अगर कोई हस्तक्षेप हो गया तो ये दंगा कर देगा, डर पैदा करने की कोशिश करता है। और यही Maulana Tauqeer Raza है जो हल्द्वानी हिंसा के समय क्या कहा था, पुलिस ज्यादती कर रही है, पुलिस है जो मुसलमानों को परेशान कर रही है और बरेली में बंद का ऐलान किया था।
और सर एक बात इसने और कही थी कि हम पर हमला होगा तो हम जान से मार देंगे।
बिल्कुल वही बात कह रहे हैं कि इसने हिंदुओं के साथ जो किया उसके बाद योगी को चैलेंज किया। हिंदुओं को, योगी को ऐसे समय में चैलेंज करोगे जबकि उसका मनोबल पहले की तरह गिरा हुआ नहीं है, तो फिर फाइट तो होगी। अगर इसने कहा, चैलेंज किया कि हम पर हमला करोगे तो हम जान से मार देंगे, बख्शेंगे नहीं, तो फिर हमला भी करेंगे और जान से तुम जाओगे, जो स्थितियां पैदा हुई। 2010 में इसने दंगा करवाए, उस समय बरेली की स्थिति बहुत नाजुक हो गई थी, हेलीकॉप्टर से सर्वेक्षण हो रहे थे, कर्फ्यू लग गया था लगातार कई दिनों तक, सांप्रदायिक तनाव पूरे उत्तर प्रदेश में पैदा हो गया था। लेकिन मायावती की सरकार ने क्या किया, 2010 के बाद 2024 में उसे मास्टरमाइंड कैसे बताया गया? अब तक पुलिस क्या कर रही थी? क्योंकि पुलिस अपने आप में बहुत ताकतवर नहीं है। पुलिस की ताकत तब बढ़ती है जबकि राजनीति में बैठे हुए उसके आका जो हैं वो उन्हें ताकत प्रदान करते हैं, उसे बताते हैं कि तुम किसी भी मामले में निष्पक्ष तरीके से जांच करने के लिए स्वतंत्र हो। तुम किसी को सजा दिलवाने से पहले ये मत सोचो कि ये फलाना पॉलिटिकल पार्टी का लीडर है, ये इस पार्टी से संबंधित है, इसके पास इतने लोग हैं कि हंगामा खड़ा कर देंगे, इसके पास ऐसी ताकत है, ये बड़ा माफिया है, ये बड़ा गुंडा है। ये सब सोचने की जरूरत नहीं है। जब उत्तर प्रदेश में 2012 में फिर अखिलेश यादव की सरकार आई, वो भी वैसे ही सरकार जो कि मुसलमानों को खुलेआम गुंडागर्दी करने की छूट दे रखी थी। फिर 2012 से 2017 तक, यानी कि 10 से लेकर 2017 तक, जो पूरे सात साल के दौरान इस केस में कोई इन्वेस्टिगेशन हुआ ही नहीं, सारे सबूत दबा दिए गए। 2017 के बाद थोड़े से वाइब्रेशन पैदा हुआ कि इसमें इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए। जब योगी की सरकार आई तो सारे जितने क्रिमिनल्स थे, सबसे पहले जो हार्डकोर क्रिमिनल्स हैं, जैसे अतीक अहमद, मुख्तार अंसारी जैसे लोगों की फाइल निकाली गई कि अब इन लोगों की फाइल निकालो और फिर लिस्ट तैयार करो। सबसे पहले उन लोगों को लिस्ट तैयार करो जो हार्डकोर क्रिमिनल है, जिसके ऊपर आपराधिक मामले हैं, जो मर्डर करता है, जो लेवी वसूलता है, जो दहशत पैदा करता है, इन लोगों की लिस्ट तैयार हुई और उसमें के बाद इस पर कार्रवाई शुरू हुई। कई इनकाउंटर हुए और कई लोग मारे भी गए, कई अपराधी ऐसे थे जो कि पैर हाथ में गोली खाकर अस्पताल से फिर जेल में चले गए और कुछ ऐसे थे जिसको उत्तर प्रदेश छोड़कर जाना पड़ा। फिर उसके लिस्ट में सेकंड नंबर पर उन लोगों का था नाम जो कि उत्तर प्रदेश में असामाजिक तत्व बने फिरते हैं, असामाजिक गतिविधियों को संचालित करते हैं और उसमें सबसे ज्यादा नाम इन मौलानाओं का है जो कि समय-समय पर चैलेंज करने के नाम पर, अपने कौम के साथ बने रहने के नाम पर सांप्रदायिकता फैलाता रहा और सांप्रदायिक दंगे करवाता रहा। उत्तर प्रदेश में जितने सांप्रदायिक दंगे हुए हैं उसकी शुरुआत किसने की, या फिर पूरे हिंदुस्तान में जितने सांप्रदायिक दंगे हुए हैं एक में भी इस बात का सबूत नहीं है कि उसकी शुरुआत हिंदुओं ने की। चाहे गुजरात को लेकर ये बार-बार इन लोगों ने जिक्र किया कि गुजरात में इतना बड़ा दंगा हो गया, मुसलमानों को मारा गया, उस समय नरेंद्र मोदी वहां के मुख्यमंत्री थे, इन्होंने प्रशासन को छूट दे दी, इतने बड़े-बड़े आरोप लगाते हैं, लेकिन कभी ये चर्चा करता है कि वो दंगे की शुरुआत कहां से हुई? ये गोधरा में ट्रेन में जो कार सेवकों को जला दिया गया, ये कौन सा काम इन लोगों ने जो किया था वो सच्चाई के लिए किया था, अच्छाई के लिए किया था? इन लोगों ने जो प्रवोक किया, क्योंकि इनकी नियति थी कि अभी तक इन लोगों को जो संरक्षण मिला हुआ था, इसमें ये मानकर चलते थे कि अगर हम शुरुआत भी करेंगे तो फिर उसके बाद परिणाम क्या होगा? परिणाम यही होगा कि हमने बड़ा कांड कर दिया, उसके बाद एरिया में कर्फ्यू लग जाएगा, हम लोगों को सुरक्षा देने के लिए पुलिस खड़ी रहेगी और फिर हम बच जाएंगे। यानी कि फर्स्ट स्ट्राइक की नीति ये लोग हमेशा निभाता रहा, वही नीति पर चलता रहा, क्योंकि हर दंगे में इसने यही किया। लेकिन गुजरात में जब प्रवोक्ड हुआ, हिंदू सामने आया, तो फिर इन लोगों ने आरोप लगाना शुरू कर दिया कि हमारे साथ जाति कर रहे हैं। जब तुम एक बहुसंख्यक समाज को, बहुसंख्यक लोगों को प्रवोक करोगे, उसको प्रताड़ित करने की कोशिश करोगे, तो ये पाकिस्तान नहीं है, यहाँ हिंदुस्तान है। हिंदू अगर जागृत होंगे, हिंदू आगे बढ़ेंगे तो परेशानी तुम्हें ही होगी। ये वो काम करने से पहले तुम्हें सोचना चाहिए। ऐसे ही उत्तर प्रदेश में मुजफ्फरनगर दंगे में भी हुआ। मुजफ्फरनगर में भी इन लोगों ने वैसे ही शुरुआत की, दो बच्चों को सड़क पर दौड़ा दौड़ा कर पीट पीट कर मार दिया और जब हंगामा खड़ा हुआ तो उसके बाद उस समय सरकार अखिलेश यादव की, इन लोगों ने पूरे एरिया में कर्फ्यू लगा दिया, ट्रांसफर कर दिया एसपी का। उसके बाद टारगेट किया गया हिंदुओं को कि उन लोगों को गिरफ्तार करो, इन लोगों को सुरक्षा प्रदान करो, कैंप में रखो। हालांकि नुकसान तो इन लोगों को उठाना ही पड़ेगा, क्योंकि जब तुम पंगा ले रहे हो बहुसंख्यक समाज से, तो फिर परिणाम तो तुम्हारे प्रतिकूल ही आएगा। वैसे ही जो लिस्ट बनाई गई उसमें इन मौलानाओं का नाम था जो एक एक करके जिसके मामले खुले। और इस बीच Maulana Tauqeer Raza ये सोचता रहा कि हमारे खिलाफ कोई ऐसा मामला तो है नहीं, हम तो ऐसा कर नहीं सकते कि हमको किसी मामले में फंसा दिया जाएगा, हम कोई हार्डकोर क्रिमिनल है नहीं, हम हथियार लेके चलते नहीं हैं, हम तो सिर्फ प्रवोक करते हैं, लोगों को इस बात के लिए प्रवोक करते हैं कि तुम मुस्लिमों की सुरक्षा के नाम पर हंगामा खड़ा करो, यहां पर दंगे फैलाओ, दहशत का माहौल, डर का माहौल पैदा करो। तो इसलिए इसको इस बात के लिए अनुभव ही नहीं था कि मेरे पीछे पीछे भी कुछ मुकदमे चल रहे हैं। ये 2010 का मामला सामने आया और फिर पुलिस ने इन्वेस्टिगेशन शुरू किया, क्योंकि अदालत जो है, कोर्ट है, उसमें जो न्याय की देवी होती है उनके आंखों पर पट्टी बंधी होती है कि हम कुछ देखते नहीं हैं, हमें जो दिखाया जाता है, हमारे पास जो पेश किया जाएगा, हम निर्णय उसी के अनुसार लेंगे। यानी कि अदालत के फैसले जो हैं वो हमेशा सबूतों के आधार पर होते हैं और सबूत पुलिस तैयार करती है, सबूत इन्वेस्टिगेशन के बाद पुलिस के हाथ में होता है। तो जब पुलिस इन लोगों के खिलाफ सबूत ही पेश नहीं करेगी तो अदालत के फैसले कैसे आएंगे? वैसे ही मुख्तार अंसारी को जो आज कई मामले में एक के बाद एक सजा मिल रही है, ये पूरे गुर्गे इन लोगों के सजाएं मिल रही है, वो तभी मिल रही है जबकि गवाह हॉस्टाइल नहीं हो रहे हैं, जबकि इनके खिलाफ सबूत पेश किया जा रहा है। पहले सबूत ही पेश नहीं किया जाता था, बेल मिल जाती थी, मुकदमे चल रहे हैं। और अब तौकीर रजा ने जो गलतियां की पिछले 3-4 महीनों में, उसकी सजा मिल रही है इसे। अब या तो ये सरेंडर करेगा, क्योंकि पुलिस ये सोच रही थी कि भाई अदालत का फरमान है, अदालत में पेश होना है। ऐसा नहीं है कि पुलिस के ऊपर जो अदालत ने, कोर्ट ने सवाल उठाए हैं वो पुलिस की नाकामी है या गलती है। पुलिस ने तो ये मामला अदालत के पास छोड़ दिया था कि भाई अदालत ने उसके खिलाफ वारंट जारी किया है, अगर उसे पेश होना है तो वो खुद जाके पेश हो, हम थोड़ी पकड़ के पेश करेंगे। लेकिन जब गैर जमानती वारंट पे अदालत ने भेजा, उसके बाद पुलिस एक्टिव मोड में आई। अब अदालत का कहना है कि उसे लाकर पेश करो, क्योंकि यहां पर वो दंगे का मास्टरमाइंड, मेन कॉन्स्पिरेटर पाया गया है। अब जब सारे सबूत उसके खिलाफ है तो पकड़ा जाएगा, गैर जमानती वारंट है तो उसको पेश किया जाएगा, पेश किया जाएगा तो सीधे जेल जाएगा।
कहा जा रहा है कि लुकआउट नोटिस भी जारी हो सकता है, उसे भगोड़ा भी घोषित जारी किया जा सकता है।
बिल्कुल हो सकता है, और पुलिस तो नोटिस जारी करेगी ही।
जब वो गैर जमानती वारंट इशू हो गया, मतलब अभी जमानत नहीं मिलेगी। ऐसा नहीं कि एंटीसिपेटरी बेल के लिए सामने आ जाओ, क्योंकि अगर वारंट इशू होता है एंटीसिपेटरी बेल की मांग की जाती है। इसको गैर जमानती non-bailablewarrant है, यानी कि अभी जमानत नहीं मिलेगी, कोर्ट में पेश हो और पेश होने के बाद देखा जाएगा कि तुम्हें जमानत दिया जाए या फिर सीधे पुलिस कस्टडी में भेजा जाए। और जो तरीके इसने अपनाए हैं, यानी फरार होने का, चकमा देने का, उसमें तो यही है कि या तो तुम सरेंडर करो या फिर इनकाउंटर होगा, क्योंकि दूसरा उपाय तो है नहीं। सरेंडर करते हो, कोर्ट में पेश होगे, जेल के अंदर जाओगे। अगर तुम भागते रहोगे, पुलिस से मुठभेड़ हो गई, तो उसके बाद पुलिस की गोली ये नहीं देखती है कि ये बड़े मौलाना हैं, ये तौकीर रजा है, अतीक अहमद को नहीं देखा था, या फिर दूसरे ऐसे जो अपराधी हैं विकास दुबे जैसे, उन लोगों के लिए पुलिस ने रहमी नहीं बरती थी, तो इसके लिए भी रहमी नहीं बरतेगी, क्योंकि इसने हिंदुओं को चैलेंज किया, योगी से पंगा लिया। अब तो या तो जेल जाओ या जहन्नुम जाओ।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर तमाम जानकारी के लिए।
धन्यवाद।
तो जहरीले बयान से दंगा करवाने वाले Maulana Tauqeer Raza की अब खैर नहीं है, क्योंकि अब सीएम योगी की पुलिस उसकी तलाश में जुट गई है। चाहे वो कहीं भी छिप जाए, पुलिस उसे दबोच लेगी। किस्सा यूपी का में फिलहाल के लिए इतना ही। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, साथ ही हमें कमेंट करके जरूर बताइए कि आपको हमारी खबर कैसी लगी। धन्यवाद।